जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है success world MCQ channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग Bihar police constable exam 2022 के लिए मॉडल प्रैक्टिस सेट 6 को कवर करेंगे। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का पहला प्रश्न है, मीरा जोर से हंसी, यह वाक्य किस क्रिया का समुचित उदाहरण है? आपको आंसर करने के लिए मैक्सिमम 5 सेकंड का टाइम दिया जाता है। तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, मीरा जोर से हंसी, यह जो वाक्य है इसमें अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अकर्मक क्रिया में क्या होता है? तो देखिए, जिस क्रिया का फल जो है कर्म पर ना पड़कर डायरेक्ट कर्ता पर पड़ता है उसको अकर्मक क्रिया बोला जाता है। जैसे कि इस वाक्य में मीरा जोर से हंसी, यहाँ पे हंसने का काम डायरेक्ट कर्ता पर यानी कि मीरा पर पड़ रहा है, इसीलिए इसमें अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, गरीबों की सहायता करो, इसमें जो गरीब शब्द है ये क्या है? विशेषण है, विशेष्य है, जातिवाचक संज्ञा है या भाववाचक संज्ञा है? तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब जो ही बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन सी को दिए हैं, बिल्कुल सही जवाब है जातिवाचक संज्ञा है। देखिए, जातिवाचक संज्ञा क्या होता है? तो जिन संज्ञा या शब्दों में किसी संपूर्ण जाति का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो गरीब कहने से संपूर्ण गरीब जाति का बोध हो रहा है, इसलिए गरीब शब्द जो है ये जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौम का विशेष रूप क्या होगा? चलिए आंसर करते जाएंगे। देखिए, यहाँ पे विशेष जो लिखा है ये टाइपिंग एरर है, विशेष इस तरह से होगा, हम लिख के बता देते हैं। तो देखिए, विशेष इस तरह से होगा। तो भौम का विशेष रूप जो होगा ये भूमि होगा। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। देखिए, विशेष होता क्या है? तो जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाता है उसे विशेष बोला जाता है। तो इसका राइट आंसर भूमि होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है। तो रेखांकित शब्द की संज्ञा आपको पहचानना है। तो इस वाक्य में रेखांकित शब्द है बुढ़ापा, तो बुढ़ापा जो है ये कौन सी संज्ञा है? तो देखिए, बहुत ही सिंपल प्रश्न है, आप सभी जानते हैं ये जो है भाववाचक संज्ञा है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिकारियों ने दो हिरन मार गिराए, इसमें से बताना है ये जो लिखा गया है सेंटेंस कौन सा वाच्य है।
तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? राइट आंसर ए हो जाएगा, इसमें कर्तरीवाच्य है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए कर्तरीवाच्य में क्या होता है? कर्ता की प्रधानता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 335, यहाँ पे देखिए 335 नहीं होगा, टाइपिंग एरर है, 335 था। तो देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद 333 सुनिश्चित करता है। क्या सुनिश्चित करता है? फिर से बोल देते हैं, 335 नहीं होगा, आर्टिकल 333 होगा। तो ये क्या सुनिश्चित करता है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? अनुच्छेद 333 के अनुसार यदि किसी राज्य का राज्यपाल यह समझता है कि राज्य की विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है तो वह उस समुदाय के एक सदस्य को विधानसभा में नामजद कर सकता है। तो देखिए राइट आंसर ऑप्शन ए में दिया गया है, राज्य की विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय का प्रतिनिधित्व। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए छठी अनुसूची जो है ये किन किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? तो याद रखना है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो देखिए किस ऑप्शन में दिया गया है? ऑप्शन बी में दिया गया है मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम। असम भी होगा लेकिन ऑप्शन में नहीं है, तो राइट आंसर बी होगा, मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एकाधिकार एक खाली स्थान उद्योग है। तो देखिए सबसे पहले समझते हैं एकाधिकार क्या होता है। तो देखिए एकाधिकार वह मार्केट स्थिति होती है जिसमें एक वस्तु का एक विक्रेता होता है तथा अन्य विक्रेताओं के प्रवेश पर रुकावट होती है। और एकाधिकार एक जो है ये एक फर्म का उद्योग है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश की मुद्रा के मूल्य ह्रास का क्या अर्थ है? बहुत ही शानदार प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले समझते हैं मुद्रा ह्रास का मतलब क्या होता है। तो देखिए जब देश की मुद्रा का मूल्य जो है अन्य देशों की तुलना में बाजार की शक्तियों द्वारा कम हो जाता है तो इसे ही हम लोग मूल्य ह्रास कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा घरेलू मुद्रा का सस्ती हो जाना, बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मुद्रास्फीति पर नियंत्रण रखने हेतु भारतीय रिजर्व बैंक निम्न में से कौन से उपाय अपनाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। देखिए मुद्रास्फीति कुछ नहीं है, ये एक प्रकार का महंगाई है, आप बोल सकते हैं।
तो देखिए, मुद्रास्फीति पर नियंत्रण रखने हेतु भारतीय रिजर्व बैंक कौन कौन से उपाय अपनाता है? तो बैंक दर में परिवर्तन, खुले बाजार की क्रियाएं, नगद रिजर्व अनुपातों को बढ़ाना, यानी कि उपर्युक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पादन में किसी देश को पूर्ण विशेष विशिष्टीकरण निम्न स्थितियों में प्राप्त हो सकता है। चलिए आंसर करते जाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ सभी लोग सेशन को दिल से लाइक करेंगे। अगर पसंद नहीं आ रहा है तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा लागत क्षमता की स्थिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कुल उपयोगिता अधिकतम हो तो सीमांत उपयोगिता क्या होगी? फटाफट से आंसर करते जाएंगे लाइव चैट में सभी लोग। तो देखिए, हमने इस प्रश्न को बताया था कि यदि कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता जो है वो शून्य होती है। इस कथन को आप लोग डायरेक्ट याद रख लीजिए। फिर से एक बार बोल देते हैं, याद रखना है, यदि कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता जो है ये शून्य होती है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का 2016 के सुस्थिर विकास लक्ष्य सूचकांक में कौन सा स्थान है? चलिए तो देखिए, इसमें भारत का जो स्थान रहा था 110वां, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भारत को 149 देशों में 110वां स्थान प्राप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का वित्तीय वर्ष 2016-17 का राजकोषीय घाटा लक्ष्य क्या है? इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, इसलिए इस तरह के प्रश्न जितने भी आते हैं उनको डायरेक्ट याद रखिए आप लोग। तो देखिए, भारत का वित्तीय वर्ष 2016-17 का राजकोषीय घाटा लक्ष्य क्या है? सही जवाब है सकल घरेलू उत्पाद का 3.4% है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंक दर का आशय क्या है? यानी बैंक दर का मतलब क्या होता है आपको बताना है। तो देखिए, बैंक दर से अभिप्राय उस दर से होता है जिस पर केंद्रीय बैंक सदस्य बैंकों के प्रथम श्रेणी के बिलों की पुनर्कटौती करता है। तो इसका सही जवाब होगा केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर को बैंक दर बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रति व्यक्ति आय के मानदंड के अनुसार बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा गरीब है सबसे? तो याद रखना है इसका सही जवाब है डी ऑप्शन सी और है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा पारदर्शी ऊतक है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और देखिए, इससे पहले जितने भी इस बुक से प्रैक्टिस सेट कराए गए हैं, लगभग 5 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो चुका है, तो सभी को आप जरूर जाके सॉल्व कर लीजिए, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और VVI है। तो देखिए, इसका सही जवाब होगा फर्स्ट ऑप्शन कंडरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीज चोलक बनता है।
चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए बीज चोलक बनता है ये अध्यावरण से, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से श्वसन के उपरांत पैदा होते हैं। चलिए आंसर बताएंगे। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, आपको बताना है श्वसन के उपरांत क्या पैदा होता है। तो आप सभी जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2। Next question, वायु के कार्बनिक गैसीय प्रदूषक है। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग सेशन को दिल से लाइक करेंगे। तो देखिए वायु के कार्बनिक गैसीय प्रदूषक है हाइड्रोजन साइनाइड और peroxy acetyl nitrate. Next question देखिए, फलों के पकाने हेतु किस हार्मोन का प्रयोग होता है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? तो जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इथाइलिन। इथाइलिन जो है ये गैस व पादप हार्मोन है, याद रखना है। इसका प्रयोग कच्चे फलों को पकाने में किया जाता है, इसलिए इसे फल पकाने वाला हार्मोन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में होता है? चलिए आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको खासकर ध्यान रखना है कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट जो है ये किस रूप में रहता है, तो ग्लूकोज के रूप में रहता है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बिंदु जहां प्यूनिकल बीजांड पर जुड़ता है क्या कहलाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो देखिए इसमें जो है ऑप्शन जो है थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, इसलिए इस प्रश्न को छोड़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अपने पंखों को मोड़ नहीं सकता है? चलिए इनमें से कौन सा अपने पंखों को मोड़ नहीं सकता है? तो इसका सही जवाब होगा व्याध पतंग यानी कि ड्रैगन फ्लाई होगा, याद रखना है ड्रैगन फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा गुणसूत्र होता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। Time's up. तो देखिए लैंप ब्रश गुणसूत्र जो है ये सबसे बड़ा गुणसूत्र होता है, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, लैंप ब्रश गुणसूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हैलोजन ऑक्सी अम्ल नहीं बनाता है? तो देखिए ये प्रश्न रिपीट हो चुका है, कल के प्रैक्टिस सेट में भी हमने किया था। कौन सा हैलोजन ऑक्सी अम्ल नहीं बनाता है? तो वो फ्लोरीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम आयनन ऊर्जा के घटते क्रम में तत्वों का सही क्रम क्या है?
चलिए तो देखिए आवर्त सारणी में क्या होता है, अगर आप बाईं से दाईं ओर जाएंगे तो आयनन विभव जो है तत्वों का वो बढ़ते चला जाता है, याद रखना है। तो यहाँ पे देखिए पूछा है कि प्रथम आयनन ऊर्जा के घटते क्रम में तत्वों को आपको बताना है, ध्यान रखिए घटते क्रम में। तो देखिए इन चारों ऑप्शन में से जो होगा आप यहाँ डी को दे सकते हैं, मैग्नीशियम होगा, फिर उसके बाद कम एल्युमिनियम का, उससे भी कम सोडियम का होगा, यानी कि ये जो है आयनन ऊर्जा के घटते क्रम में तत्वों का सही क्रम दिया गया है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्कृष्ट गैसों में इलेक्ट्रॉनिक कोषों के क्रमशः जुड़ने से उनके निम्नलिखित गुणधर्म के मान में कमी आती है। कौन से गुणधर्म में कमी आती है? चलिए तो देखिए उत्कृष्ट गैसों में इलेक्ट्रॉनिक कोषों के क्रमशः जुड़ने से उनके आकार में वृद्धि होती है तथा उसके आयनन ऊर्जा जो है उसमें कमी आ जाती है। तो इसका सही जवाब होगा आयनन ऊर्जा में कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाँका लगाने वाली धातु कौन सी है? यानी कि टाँका लगाने वाली धातु जो है वो किससे मिलकर बनी होती है? तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, तो ये बनी होती है लेड और टीन से, यानी कि पीबी और एसएन से। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टाका जो होता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको इंग्लिश में सोल्डर धातु बोला जाता है, याद रखना है। लेड और टीन से जो बनता है मिश्र धातु उसको क्या बोला जाता है? तो उसको सोल्डर, हिंदी में टाका बोला जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुगति सिद्धांत के अनुसार गैस की संपूर्ण ऊर्जा बराबर होगी। चलिए आंसर करते जाएंगे, किसके बराबर होता है? तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, गतिज ऊर्जा के। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम का सही समीकरण क्या है? आप यहाँ तीन ऑप्शन देख सकते हैं और चौथा ऑप्शन यहाँ है। तो देखिए चौथा ऑप्शन तो होगा ही नहीं, बिल्कुल गलत है। तो देखिए न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम का समीकरण क्या है? तो सबसे पहले याद रखना है नीचे जो होता है आर स्क्वायर होता है, तो सी भी नहीं होगा। अब बचा ये दो ऑप्शन, तो F is equal to होता है जी, जी क्या है? ये तो ग्रेविटेशनल क्या है, कांस्टेंट है, नियतांक है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक। उसके बाद होता है m1 m2 बटे आर स्क्वायर। तो देखिए किस ऑप्शन में है, तो फर्स्ट ऑप्शन में है, थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, यहाँ पे क्या होगा जी m1 m2 होगा, सही कर लेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है ये न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम का सही इक्वेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शुष्क सेल एक तरह का क्या है? चलिए आंसर करते जाएंगे। प्राइमरी सेल है, सेकेंडरी सेल है, लेड एसिड सेल है या निकल आयरन सेल है। तो देखिए शुष्क सेल जो है ये एक तरह का प्राथमिक सेल है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस नामक पुस्तक के लेखक कौन है?
चलिए तो देखिए, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही जवाब है जॉन रॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल के अवशेष एक क्रम में पाए गए हैं? आप ऑप्शन देख सकते हैं, कश्मीर घाटी, कृष्णा घाटी, बेलन घाटी और गोदावरी घाटी है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो बेलन घाटी में पाया गया है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश जो है निम्नलिखित में से किस शिष्य को दिया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था, आप लोग नीचे कमेंट करके बताएंगे। तो देखिए भगवान बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश जो दिया था ये दिया था सुभद्र को। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में अशोक ने करों में कुछ रियासतों की घोषणा की है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा सी हो जाएगा, लुम्बिनी स्तंभ लेख। चलिए इनके बारे में कुछ बता देते हैं। तो देखिए लुम्बिनी अभिलेख से अशोक द्वारा बुद्ध के जन्म स्थान की यात्रा की जानकारी मिलती है और इसीलिए इसे रुमिनदई स्तंभ लेख भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य में से कौन एक प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत की व्याख्या करता है? तो देखिए बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य है, उनमें से आपको बताना है कौन एक प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत की व्याख्या करता है। तो वह है द्वितीय, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा युग्म सही लिखा गया है? सोच समझ कर आंसर करना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए इसमें से जो सही लिखा गया है वो खजुराहो हो जाएगा, जो कि चंदेल शासकों के द्वारा बनवाया गया था। खजुराहो मंदिर का निर्माण जो है चंदेल शासक ने किया था। बाकी देखिए एलोरा गुफा जो है ये हो जाएगा राष्ट्रकूट से, महाबलीपुरम जो है ये हो जाएगा आपका चोल से, ऑप्शन में नहीं है। और मीनाक्षी मंदिर जो है ये पांड्य से संबंधित है, सभी को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अपने बंदी बनाए जाने से पहले महात्मा गांधी ने लोगों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदेश निर्धारित नहीं किया था? तो देखिए बहुत ही सिंपल प्रश्न है, अगर आप सभी ऑप्शंस को सही से देखेंगे तो आप कॉमन सेंस से भी आंसर कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप ऑप्शंस को देखें सही से तो डी में देखिए क्या दिया गया है, अपने को ब्रिटिश सम्राट की प्रजा के रूप में देखना, ये महात्मा गांधी ने आदेश निर्धारित नहीं किया था, याद रखना है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा 1857 के विद्रोह का परिणाम नहीं था?
चलिए तो देखिए 1857 के विद्रोह का परिणाम नहीं था। 1857 के विद्रोह के कारण ईसाई धर्म का प्रसार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर गुप्त वंश के निम्नलिखित राजाओं में कौन हर्ष का समकालीन था? सोच समझ के आंसर करना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इन चारों ऑप्शन में से कौन राजा है जो हर्ष का समकालीन था? तो ये है माधव गुप्त जो हर्ष के समकालीन थे। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन गुजरात के सोलंकी राजवंश का संस्थापक था? चलिए आंसर करेंगे, गुजरात के सोलंकी राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा मूल राज। याद रखना है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। गुजरात के चालुक्य सोलंकी राजवंश का संस्थापक मूल राज प्रथम था। उसने गुजरात के एक बड़े भाग को विजित कर अनहिलवाड़ा को अपनी राजधानी बनाया था। याद रखना है किसको बनाया था, यहाँ पे लिख देते हैं, पूछा जाता है अनहिलवाड़ा। याद रखना है अनहिलवाड़ा को इसने अपने राजधानी बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि तापमान अधिक होता है तो वायु दाब क्या होता है? तो देखिए हमने बताया था कि अगर तापमान अधिक होता है तो तापमान अधिक होने पर वायु गर्म होकर ऊपर की ओर उठती है, जिसके फलस्वरूप निम्न दाब का निर्माण होता है। तो सही जवाब हो जाएगा क्या? कम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो देखिए सबसे पहले नीचे से हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट स्थान पर आपका क्षोभ मंडल आता है, दूसरे स्थान पर कौन सा आता है? समताप मंडल आता है, याद रखना है, और समताप मंडल में ही ओजोन परत पाए जाते हैं। तीसरे स्थान पर मध्य मंडल, चौथे स्थान पर आयन मंडल और पांचवें स्थान पर लास्ट में बाह्य मंडल है। तो वायुमंडल का सबसे ऊपरी परत कौन सा हो गया? कौन सा हो गया? बाह्य मंडल होगा। लेकिन देखिए ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसका राइट आंसर आप आयन मंडल को दे सकते हैं, याद रखना है, क्योंकि बाह्य मंडल के पहले आपका आयन मंडल ही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में भिलाई लौह इस्पात संयंत्र स्थित है? चलिए तो देखिए किस राज्य में भिलाई लौह एवं इस्पात संयंत्र स्थित है? तो याद रखना है यह है छत्तीसगढ़ में। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका निर्माण जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किया गया था। किसकी सहायता से? तो सोवियत संघ यानी कि रूस की सहायता से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नील नदी किस झील से निकलती है? चलिए आंसर करेंगे, नील नदी किस झील से निकलती है? तो आप सभी जानते हैं विक्टोरिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में प्राकृतिक रबड़ का अग्रणी आयातक कौन देश है?
चलिए तो देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका जो है यह प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा आयातक देश है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र का खारापन सर्वाधिक होता है किस प्रदेश में होता है? तो देखिए समुद्र का खारापन सर्वाधिक होता है उष्णकटिबंधीय प्रदेश में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे गहरा समुद्री गर्त कौन सा है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए विश्व का सबसे गहरा समुद्री गर्त आप सभी जानते हैं मेरियाना गर्त है। और आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी बाह्य चट्टान अधिक बारीक कणों वाली है? चलिए तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? बेसाल्ट हो जाएगा। बेसाल्ट जो है ये काफ़ी बारीक कणों वाली आग्नेय चट्टान है। इस चट्टान का जो रंग है काला होता है और इसमें सिलिका की मात्रा कम होती है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। तो आज के सेशन में हम लोगों ने 50 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर किया। इसी के साथ आपका मॉडल प्रैक्टिस सेट 6 यहीं पर समाप्त होता है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।